प्रदेश के कुल्लो डिस्टिक्ट में जिभी आपके विकेशन के लिए एक पौफेक्ट डेस्टिनेशन है जिसे और भी खास बनाते हैं यहां के बहुत ही खुबसूरत नजारे यहां की एंशिन्ट आर्किटेक्चुरल बिल्डिंग्स और यहां का रिच टेडिशनल कल्चर तो आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे जिभी के आसपास लोकेटिड कुछ बहुत ही खुबसूरत लोकेशन के सफर पे इन सभी लोकेशन को आप अपनी बकेट लिस्ट में रख सकते हैं और जब भी आप जिभी आएं तो दो से तीन दिन के टाइम में आप इन सभी लोकेशन को कवर कर सकते हैं जी भी एक ऐसी डेस्टिनेशन है जिसे वो लोग अपनी वेकेशन के लिए चूज कर सकते हैं जो कि सिटी लाइफ की हसल बसल से दूर एक शान्त और आफबीट एक्सपिरियंस लेना चाहते हैं अल्दो जी भी में आपको बहुत सारी मौडर्ण फैसिलिटीज देखने को तो नहीं मिलेगी बट सभी बेसिक फैसिलिटीज यहां पर रेडिली अवेलेबल हैं तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस करें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाएं सबसे पहले बात कर लेते हैं जीभी की लोकेशन के बारे में तो चंडिगर मनाली हाइवे पर और टरनल के पास से एक डाइवर्जन लेकर लगबग डेर से दो घंटे ड्राइव करने के बाद आप जीभी पहुंच सकते हैं अगर आप हिमाचल प्रदेश का ट्रिप प्लैन कर रहे हैं और आपको आपकी ट्रिप की प्लैनिंग से रिलेटिट कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें इस्टाग्राम पे डियम कर सकते हैं जिसका लिंक आपको इस वीडियो में मिल जाएगा समर्ज में जिभी का मौसम काफी प्लेजन्ट होता है और विंटर्ज में यहाँ पे बरफ पी पड़ती है इसलिए यहाँ पे काफी ठंड हो जाती है तो जिभी पहुँचने के बाद सबसे पहली लोकेशन जो आप जिभी के आसपास विजिट कर सकते हैं वो है जिभी वाटरफॉल जिभी वाटरफॉल जिभी मार्केट से लगबग 15 मिनिट के वाकिंग डिस्टेंस पर लोकेटिड है और अगर आप अपनी गाड़ी जिभी वाटरफॉल के नजदीक पार्क करें तो वहाँ से लगबग 5 मिनिट के वाकिंग डिस्टेंस पे आप जिभी वाटरफॉल पहु आपके mood को freshen up करने के लिए काफी है और ये चीज जीबी waterfall को एक must visit place बना देती है जलोडी pass next destination है जो आप जीबी के नियबाई विजिट कर सकते हैं जलोडी pass जीबी से लगबग 12 km के distance पर located है और जलोडी pass की mean sea से elevation लगबग 10,800 feet है जलोडी pass के top पर महाकाली का एक बहुत ही खुबसूरत मंदिर भी है जिसे आप ज़रूर विजिट करें जलोडी pass बहुत से खुबसूरत short tracks का base point भी है तो जलोडी pass को विजिट करने के बाद जो अगली location आप विजिट कर सकते हैं वो है सेरिलसर लेक जलोडी pass से सेरिलसर लेक का 5 km का track एक easy track है जिसे आप forest hike भी बोल सकते हैं क्यूंकि छोटी मोटी चड़ाई और उत्राई को छोड़ कर इसका maximum रास्ता एक state road है सेरिलसर लेक के track के लिए आपको लगबग 2 गहंटे लगेंगे और 2 गहंटे पैदल चलने के बाद जब आप इस खूबसूरत location पर पहुंचेंगे तो आपको आपका पैदल चलना totally justified लगेगा यहाँ पर एक आभी नाम की चिडिया होती है जो इस लेक को साव सुत्रा रखने का काम करती है तो यहाँ पर अगर एक पेड का पत्ता भी आकर गिर जाए तो यह चिडिया इस पत्ते को उठाकर ले जाती है और आपको देखने को मिलता है सिरुलसर लेक का crystal clear water सिरुलसर लेक के किनारे पर बूडी नागिन देवी का मंदिर भी है और सिरुलसर लेक को पूडी नागिन जी का पवित्र स्थल माना जाता है जलोडी पास की एक ओर से रास्ता जाता है सिरुलसर लेक के लिए तो दूसरी ओर से रास्ता जाता है रगुपूर गड़ के लिए तो GB के आसपास जो अगली location आ विजिट कर सकते हैं वो है रगुपूर गड़ रगुपूर गड़ फेमस है यहां से दिखने वाले Heavenly Birds Eye View के लिए रगुपूर गड़ से हमें हिमालिया की 100 से भी ज़ादा उंची उंची पहाड़ियों का बहुत ही खुबसूरत नजारा देखने को मिलता है रगुपूर फोर्ट से कुछ देर वाक करने के बाद दो और बहुत खुबसूरत लोकेशन्स है जिन में से पहली लोकेशन है रगुपूर लेक घने जंगलों और लश्करीन लॉंज के बीच में बसी हुई ये लेक एक बहुत ही पिक्चरस लैंड्सकेप लगता है आप जब इस रीजन में आएंगे तो आपको यहां के लोकल लोगों का लाइस्टाइल देखने का मौका भी मिलेगा जो आपको इस जगह को और करीब से जानने का मौका देता है रगुपूर लेक से कुछ मिनिट और पैदल चलने के बाद आप एक और खूबसूरत लोकेशन पर पहुंच जाएंगे जिसका नाम है पांडूरोपा पांडूरोपा की ये माननेता है कि यहां पर पांडवा द्वारा लगाया गया धान कभी नहीं पकता और ये हमेशा हरा ही रहता है यहां के मार्शी लैंड पर जब आप चलेंगे तो आपको किसी स्पॉंजी चीज़ पर चलने का एहसास होगा और ये एक्सपीरियंस अपने आप में एक बहुत ही खुबसूरत एक्सपीरियंस है जिभी के नस्दीक जो अगली लोकेशन आप विजिट कर सकते हैं वो है बाहु विलेज और बाहु लेक बाहु विलेज जिभी से लगबग 10 किलोमेटर की दूरी पर लोकेटिड है बाहु लेक के पास तक आप अपनी गाड़ी लेकर आ सकते हैं और यही पर अपनी गाड़ी पार्क करने के बाद आप और भी खुबसूरत लोकेशन्स को एक्स्प्लोर कर सकते हैं बाहु लेक एक बहुत ही अमेजिंग संसेट पॉइंट भी है बाहु लेक से लगबग एक घंटा फॉरिस्ट हाइक करने के बाद आप अगली लोकेशन जो विजिट कर सकते हैं वो है बालुनाग टेंपल बालुनाग जी का प्राचीन मंदिर देवदार के घने पेड़ों के बीच में बसा है और यहां का लेंड्सकेप आपको किसी वॉल पेपर से कम नहीं लगेगा बाहु से बालुनाग तक का पैदल रास्ता एक स्ट्रेट रोड ही है तो अगर आपको ज़ादा चलने की आदत भी नहीं है तो भी आप इस लोकेशन पर इजीली पहुंच सकते हैं अगली लोकेशन जो आप जीभी के पास विजिट कर सकते हैं वो है श्रिंगारिशी टेंपल और चैनी कोठी श्रिंगारिशी टेंपल जीभी से लगबग 9 किलोमेटर के रोड डिस्टेंस पर लोकेटेड है श्रिंगारिशी जी पूरी कुल्लू घाटी के प्रमुक ठारा करडू देवताओं में से एक है और पूरे घाटी के लोगों की इन में बहुत मान्यता है श्रिंगारिशी जी के मंदिर से कुछ दूरी पर हिस्थित है चैनी कोठी तो चैनी कोठी अगली लोकेशन है जो आप जी भी के पास विजिट कर सकते है चैनी कोठी का नाम ऐसा इसलिए है क्योंकि ये चैनी नाम के गाउ में लोकेटिड है और चैनी कोठी को श्रिंगारिशी जी महराज की तपोस्थली भी माना जाता है चैनी कोठी की कंस्ट्रक्शन लगबग 1500 साल पहले की गई थी और लगबग 100 फीट उंचे स्ट्रक्चर की कंस्ट्रक्शन सिर्थ स्टोन और वुट को यूज करके ही की गई है तो आप भी जब जीबी आएं तो इस अमेजिंग मास्टरपीस स्ट्रक्शर को भी जरूर विजिट करें तो ये थी जीबी के आसपास घुमने वाली कुछ बहुत खुबसूरत लोकेशन्स और इसी के साथ हमारी रिकमेंडेशन विदियो बेस्ट प्लेसिस टू विजिट अराउंड जीबी का भी एंड होता है उमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें साथ ही इस चैनल को सबस्क्राइब करना भी न भूले